दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको रीअपियर के एडमिट कार्ड के बारे में पूरी डिटेल बताऊंगा और साथ में रीअपियर के एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे नहीं होंगे, ये क्या सीन है, फुल लाइव प्रूफ के साथ। तो एक ही बात सीधा मैं बताना चाहता हूं कि रीअपियर के एग्ज़ाम जो कंडीशनल ऑनलाइन एग्ज़ाम है उनके जो अप्लाई कर रहे हैं रेगुलर वालों के लिए, वो रीअपियर वाले स्टूडेंट्स भी उसको अप्लाई कर सकते हैं। यह बात मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ। इस वीडियो में फुल लाइव प्रूफ दिखाऊंगा आप लोगों को और कैसे क्या करना है वो सारी चीज़ें दिखाऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना मत भूलें। जो चैनल पर पहली बार आया हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और नोटिफिकेशन की घंटी ज़रूर बजा लेना ताकि आगे नोटिफिकेशन आ जाए। तो दोस्तों शुरू करता हूँ मैं रीअपियर के एडमिट कार्ड के साथ। रीअपियर के एडमिट कार्ड फर्स्ट तो आपको mdu की वेबसाइट पर एग्जामिनेशन सेक्शन में reappear admit card improvement column मिलेगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ध्यान दें, कॉलम का नाम है एडमिट कार्ड रीअपियर इम्प्रूवमेंट, ठीक है। पहले तो वहाँ से मिल सकते हैं। दूसरा मैं बताता हूँ, दूसरा मिल सकते हैं आपको mdu की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, प्ले स्टोर पे उपलब्ध है, mdu rohtak लिखोगे आ जाएगी। mdu की एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। उसके बाद लॉगिन करने के बाद लेफ़्ट साइड में लेफ़्ट साइड में वहाँ पर क्लिक करोगे, वहाँ पर आ जाएगा एडमिट कार्ड का, पाँचवें छठे पाँचवें नंबर पे एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा और वहाँ से आप लोगों को सीधा आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। इसके बावजूद भी मैं आपको तीसरी जगह और बता देता हूँ। तीसरी जगह है दोस्तों स्टूडेंट पोर्टल, जहाँ से आप लोगों ने अपना रीअपियर का फॉर्म भरा था, student dot M D U dot A C dot in. इसको इस पर आपको जाकर लॉगिन कर लेना है अपनी आईडी पासवर्ड के साथ। और लॉगिन करने के बाद वहाँ पर वहाँ पर भी लेफ़्ट साइड में एग्जामिनेशन नाम का कॉलम होगा, एग्जामिनेशन नाम का कॉलम होगा, उस पर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर, अगर आपका कोई रेगुलर का पेपर है तो रेगुलर का एडमिट कार्ड ऊपर आ रहा होगा और नीचे रीअपियर का है तो रीअपियर का नीचे आ रहा होगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। ये मैंने तीन जगह आप लोगों को रीअपियर के एडमिट कार्ड के बारे में बताई है। इन तीन के अलावा एक डायरेक्ट लिंक है student dot M D U dot A C dot in slash get admit card slash A S P X. ये चार चीज़ें हैं डायरेक्ट। इन चार चीज़ों के अलावा कहीं भी किसी आपको एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा, पहली बात मैं बता दूं। अगर किसी को कोई दिक्कत आ रही है तो कंप्यूटर सेंटर mdu चले जाना, वहां पर आपका सोल्यूशन हो जाएगा। जिनका इन चारों के बाद भी नहीं निकल पा रहा है या कुछ भी दिक्कत है तो कंप्यूटर सेंटर आपकी हेल्प कर देंगे mdu rohtak में, डीडी वाली बिल्डिंग में। तो अब मैं मेन टॉपिक पर आ जाता हूँ, रीअपियर एग्ज़ाम ऑनलाइन चांस मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो जी हाँ दोस्तों, मिलेगा। मैं, मैं आप लोगों को वीडियो के शुरू में ही बता चुका हूँ। इसका मैं लाइव प्रूफ आप लोगों को देता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कैसे क्या करना होगा। तो पहली बात, आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं रीअपियर के, जिनके आने रहते हैं वो लोग भी चेक कर लो। चार तरीके मैंने बता दिए हैं, उन चारों को देख लो। और आपका एडमिट कार्ड का जो आपका एग्ज़ाम सेंटर है ना दोस्तों, वही आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम करा सकता है। जो आपका एग्ज़ाम सेंटर है, आपका एग्ज़ाम सेंटर के आपके प्रिंसिपल को, एचओडी को, जो भी है एग्ज़ाम सेंटर के प्रिंसिपल या एचओडी, आपको उनको कांटेक्ट करना है। बेसिक सी बात इतनी है। आप चाहे जैसे मर्जी जाकर कांटेक्ट करवाएं, किसी दोस्त को भेजें, खुद जाएं, ईमेल वगैरह आपको कहीं से मिल जाती है, नंबर वगैरह मिल जाती है, ये सारी आपकी हेडेक है। आपको अपने लेवल पर अपना काम करवाना है। ऑनलाइन एग्ज़ाम देने के लिए कोई वैलिड रीज़न होना चाहिए आपके पास कि आप किस वजह से आप ऑफलाइन एग्ज़ाम नहीं देना चाहते, ऑनलाइन देना चाहते हैं, और वो अगर अप्रूव कर देते हैं तो आप ऑनलाइन एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो एक छोटी सी बात है कि रीअपियर के स्टूडेंट ऑनलाइन एग्ज़ाम दे सकते हैं, पहली मुख्य बात। दूसरी मुख्य बात, ये पावर किसके हाथ में है ऑनलाइन एग्ज़ाम देने की? जो आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम सेंटर आएगा वो एग्ज़ाम सेंटर के एचओडी के हाथ में पावर है, आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं विद वैलिड रीज़न के साथ। अब मैं आपको फुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूँ रीअपियर एग्ज़ाम ऑनलाइन का सिस्टम सब। तो ये था दो ये है दोस्तों Maharshi Dayanand University का नोटिस, जिसमें जो स्टूडेंट ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं उन्हें ये गूगल फॉर्म लिंक भरना था चार मार्च तक एक बजे तक। तो ऐसे ही हर एग्ज़ाम सेंटर ने अपने लेवल पर कर रखा है। अब कई एग्ज़ाम सेंटर नोटिस नहीं निकालते हैं इस चीज़ का, वो अलग बात है। यूआईटी में बहुत सारे तीन हज़ार बच्चे हैं, तीन हज़ार बच्चों में से आठ सौ चौंतीस ने मेरे ख्याल से ऑनलाइन के लिए अप्लाई करा है और तीन सौ अठारह बच्चों को ऑनलाइन अप्रूव मिला है। बचे हुए पाँच सौ कुछ को नोट अप्रूव मिला है, तो वो आगे रिक्वेस्ट कर सकते हैं दोबारा अगर चाहें तो, और वरना ऑफलाइन एग्ज़ाम दे सकते हैं अपना। तो ये सारी बात निकल कर आई आई है और मैं आप लोगों को पूरी लिस्ट भी दिखाऊंगा यूआईटी वाली। मेन बात ये है कि आपको अपने एग्ज़ाम सेंटर पे खुद कांटेक्ट करना है, कैसे मर्जी हो पाता है आपका ईमेल कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट या खुद जाकर किसी को भेजकर, ये चीज़ आपकी जिम्मेदारी है। आप अपने रीअपियर ऑफलाइन एग्ज़ाम सेंटर पे कांटेक्ट कैसे करें तो वो आपको बता देंगे। देखिए दोस्तों, मैं आपको साफ बताना चाहता हूँ कि ये चीज़ हो रही है कॉलेज और डिपार्टमेंट के लेवल पर, ये पावर मिली हुई है। तो इस पावर को कई कई ठीक से अप्लाई भी कर रहे हैं और कई ठीक से अप्लाई भी नहीं कर रहे हैं और कई जगह धोखाधड़ी भी हो रही है। तो दोस्तों, जब जिसे आके पावर जब कॉलेज लेवल पर आ जाती है तब ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। आपने भी देखा होगा कई कॉलेजों में बहुत ज़्यादा नकल हो जाती है, टीचर तक करा देते हैं और कई कॉलेजों में हिलने तक नहीं देते। तो जब चीज़ें डिपार्टमेंट लेवल कॉलेज लेवल पर होती हैं तो वो चीज़ें वेरी हो जाती हैं। ये MDU UIT का नोटिस है।
ये दोस्तों नेकीराम कॉलेज का नोटिस है, तो जो जो छात्र ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन्हें या तो अपने दस्तावेज बीसीए वाली बिल्डिंग में सबमिट करा देने हैं या वो इन दो नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अलग अलग एग्ज़ाम सेंटर ने अपने रिलीज़ करे हैं, बहुत स्टूडेंट्स तक वो चीज़ें नहीं पहुंच पाती हैं, तो आपको खुद अपने लेवल पर कांटेक्ट करना है। एचओडी की ईमेल निकाल कर, एचओडी का नंबर कहीं से निकाल कर, या किसी स्टूडेंट को भेज कर वहाँ पर, या खुद जाकर, तो आप लोगों को कांटेक्ट करना है। आप, आप अब मैं देरी ना करते हुए सीधा सीधा mdu की जो लिस्ट यूआईटी की अप्रूव हुई है ऑफिशियली उस पर ले चलता हूँ। तो ये रही साथियों mdu यूआईटी की लिस्ट, ये हमने अपने इंस्टाग्राम पेज पर भी डाल रखी है, तो जो इंस्टाग्राम पर हो हमें Trendy MDUians लिख के वहाँ फॉलो कर ले, जो ट्विटर पे है वो ट्विटर पे Trendy MDUians लिख के फॉलो कर ले, और जो स्नैपचैट पर हो स्नैपचैट पर भी Trendy MDUians लिख के फॉलो कर ले, या जो टेलीग्राम पर हो वो टेलीग्राम पर भी Trendy MDUians लिखो, सर्च बार में आ जाएगा, चैनल ज्वाइन कर लो। तो गाइज़ ये स्टूडेंट लिस्ट है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 848 बच्चों ने अप्लाई करा है टोटल ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए, और 848 में से 318, देखिए यहाँ पर 318 बच्चों तक, ज़बीर अहमद 318, 318 तक को अप्रूव किया गया है, बाकियों को नोट अप्रूव्ड करा गया है। तो ये सारी लिस्ट भी मैंने दिखा दी है। और मेन मेन जो बात हमारी आती है रीअपियर एग्ज़ाम ऑनलाइन की, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। फिफ्टींथ एंट्री है, fourteenth batch completed but reappear. तो batch completed but reappear student, ये पास आउट स्टूडेंट है, इसकी रीअपियर के लिए भी अप्रूव कर दिया गया है। ऐसे ही आगे भी है batch completed but reappear, batch completed but reappear. तो दोस्तों बैच कंप्लीटेड बट रीअपियर तो अप्रूव किया गया है। रीअपियर के एग्ज़ाम्स भी ऑनलाइन हो रहे हैं। जो स्पेशल जिनके पास वैलिड कोई रीज़न है वो स्टूडेंट एग्ज़ाम सेंटर पर कांटेक्ट कर कर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए batch completed but reappear approved, batch completed, तो ये सारे पास आउट। और साथ में दोस्तों जो पढ़ रहे हैं उन्होंने भी साथ के साथ अपने दोनों सैम के जिसकी जिसकी पहले के रीअपियर के रहते हैं उन्होंने दोनों तीनों जिन जितने भी एग्ज़ाम थे सबके एडमिट कार्ड अटैच करके अप्लाई करा था। और ऐसे ही आप लोगों को जो रेगुलर के स्टूडेंट हैं उनकी पुरानी रीअपियर रह रही है तो उनको भी ऐसे ही अपने एडमिट कार्ड अटैच करके अप्लाई कर देना है। ये रहा काफ़ी स्टूडेंट्स को बैच कंप्लीटेड, तो पास आउट तक के बच्चों को रीअपियर के पेपर ऑनलाइन देने का मौका मिला है। तो रेगुलर को भी मिल रहा है, पास आउट को भी मिल रहा है। रीअपियर के एग्ज़ाम्स भी ऑनलाइन स्पेशल कंडीशन पर हो रहे हैं। मुख्य बात क्या है, मैं वीडियो में छः बार बता चुका हूँ, सातवीं बार दोबारा बता देता हूँ कि आपको अपने लेवल पर समहाउ कैसे भी अपने ऑफलाइन एग्ज़ाम सेंटर के प्रिंसिपल से, एचओडी से कांटेक्ट करना है और उन्हें वैलिड रीज़न देना है, और ताकि वो आपकी बात सुन के आपको अप्रूव कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच सौ पाँच सौ चौ पाँच सौ बत्तीस पाँच सौ बत्तीस के तकरीबन बच्चों को नोट अप्रूव्ड भी किया गया है। तो जिनका नोट अप्रूव्ड आए वो अगर रिक्वेस्ट करके एचओडी से दोबारा कोशिश कर सकते हैं तो कर लें, वरना अपना ऑफलाइन एग्ज़ाम दे दें। ऑनलाइन एग्ज़ाम वैसे भी बाद में अप्रैल में शुरू होने की संभावनाएं हैं ऑनलाइन एग्ज़ाम, क्योंकि मार्च तक थ्योरी के ही पेपर हो रहे हैं ऑफलाइन तौर पर और ऑनलाइन अप्रैल में होंगे। और ऑनलाइन की एक और लास्ट बात, जो मेन बात बताना चाहता हूँ कि देखो दोस्तों, थ्योरी एग्ज़ाम के बाद दो चीज़ें होनी है, एक होना है प्रैक्टिकल और दूसरा होना है ऑनलाइन एग्ज़ाम। तो प्रैक्टिकल पहले होता है, थ्योरी एग्ज़ाम पहले होता है, इस बारे में ऑफिशियल कहीं भी कोई स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन एक अखबार में बहुत पहले पढ़ा था कि थ्योरी एग्ज़ाम के एक हफ्ते के बाद प्रैक्टिकल होएंगे। तो अब ये देखने वाली बात है, वो एक हफ़्ता दस दिन बाद प्रैक्टिकल ले लें और दस दिन में ऑनलाइन एग्ज़ाम ख़त्म करा दें, एक एक अप्रैल से दस अप्रैल पंद्रह अप्रैल के बीच, या पहले प्रैक्टिकल करवाते हैं और फिर ऑनलाइन एग्ज़ाम कराते हैं, तो ये देखने वाली बात होगी। लेकिन अभी मार्च में ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं हो रहे हैं। और डेट शीट के बारे में भी बता देता हूँ, जो स्टूडेंट्स यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं उनके लिए एडवांटेज है कि डेट शीट सुनने में आया है, कई कॉलेज वगैरह बता रहे हैं कि 20 मार्च के बाद उनकी ऑनलाइन एग्ज़ाम की डेट शीट आ जाएगी, 20 मार्च के बाद mdu की वेबसाइट पर। तो देखिए चलते हैं आगे होता क्या है। ऑफिशियल तौर पे कोई नोटिस वगैरह ऐसे कोई खास आई नहीं है, लेकिन जो जो जानकारी निकल कर आई है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है। तो भाई जो चैनल पर पहली बार आया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को शेयर कर देना गाइस। इस वीडियो में बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और रीअपियर के स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी वीडियो बनाई है ये, ताकि और इस वीडियो को अपने सभी WhatsApp group, Instagram group, Facebook group, Telegram group सब जगह शेयर कर देना, ताकि रीअपियर के स्टूडेंट्स जो ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अप्रूव हो सकते हैं, उनको मौका मिले, उन्हें पता लगे कि उनके पास क्या चीज़ है, क्या चीज़ वो कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।